फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Sanskrit point पर। आज हम जो पूर्व वर्ष में पूछे गए हैं 2010 में नेट की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं, उन पर बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। दशत्रयीति शब्देन विधीयते ऋग्वेद। नेक्स्ट क्या है? अंतरिक्ष देवता इंद्रः। ईशोपनिषद सह संबंधा वर्तते। यजुर्वेदेन। पुरूरवा उर्वशी संवाद वर्तते दशम मंडले। वेदस्य अपौरुष्यत्वं न स्वीकरोति सायणः। कृष्ण यजुर्वेदः कथ्यते मंत्र ब्राह्मण्यो संक्रियात। ये यहाँ पर यहाँ पर आपको ऑप्शंस नहीं दिए गए हैं, डायरेक्ट आंसर बता दिए गए हैं कि प्रश्न पूछा गया था क्या कि वेदस्य अपौरुषत्वं न स्वीकरोति। आंसर जो था सीधा वही लिखा गया है सायण। आगे चलते हैं। विकृत्यः अष्ट। ऋग्वेदस्य ब्राह्मणम ऐत्रेय ब्राह्मणम कल्पसूत्र विषयः याग प्रयोग क्रम प्रतिपादनम अहेडमानः इति वर्तते वरुण सूक्ते। लोकमान्य तिलकमते वेदस्य काल पंचसहस्र वर्षेभ्यः पूर्वं। का कोशः कारण शरीरम आनंदमय कोशः। चलिए आगे चलते हैं। न्याय मते प्रमाणानि चत्वारि। शब्दो न प्रमाणम इति मतम जैनस्य। शब्द प्रमाण नहीं है, यह किसका मत है? जैन का, जैन धर्म का मत है ये। और न्याय मते, न्याय मत में प्रमाण कितने हैं? चार हैं। अनिर्वचनीय शब्दार्थः सद सद असद भिन्नतम। वेदांत मते लिंग शरीर घटकः षोडश। ज्ञानेन्द्रियाणां भूतांश उत्पत्तिः सात्विकात्। स्पेलिंग गलत है, आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। सत्कार्यवाद साधकः हेतवः पंच। शब्द विशेष गुणः आकाशस्य। संस्कारः पदार्थे अंतरः भवति गुणे। सत्व रजस तमसाम साम्यवस्था कथ्यते मूल प्रकृतिः। अकुः विसर्जनीयानां।
उच्चारण स्थानम कंठ है। वृद्धि संज्ञा विधायकम सूत्रम वृद्धिरादेच। दंपत्ति अस्मिन् पदे समास विग्रह भवति, जाया च पतिः च। स्पर्शवर्णः काद्योमावसाना। संध्याक्षरः ओ। हितं मनोहारी च दुर्लभं वचः अस्ति किराता अर्जुनीये। उत्तर रामचरित्रे अंगिरसः करुणः। कस्तावत् पदस्य मुख्यार्थः वाच्यार्थः। नाटके इतिवृत्तं प्रसिद्धं। रूपकेषु प्रस्तावना स्थापनेयुच्यते भासस्य। कस्मिन् सन्ति त्रयो गुणाः? शिशुपालवधे। भगवद्गीता महाभारतस्य दर्श्यते भीष्मपर्वणि। स्थायी भावा कति? अष्ट। रत्नावली काव्य प्रभेदे अन्तर्भवति नाटिकाया। अभिधा पुच्छभूता लक्षणा। भाणी नायक भाणे नायकः विट्। भाणी से मतलब है भाण जो होता है दशरूपक में आपने पढ़ा होगा, उसका नायक किस कौन होता है? विट् होता है। शांत रसस्य स्थायी भावः निर्वेदः। केवल रस प्रस्थानस्य प्रवर्तकः भरतः। संदेश काव्य प्रस्थानम समारब्धम कालिदासेन। नाटके अर्थ प्रकृतयः पंच। स्वप्न वासवदत्ते अंका सन्ति षट्। का कतिः भास विरचिता न अस्ति? वासवदत्ता। वासवदत्ता महाकवि भास के द्वारा विरचित नहीं है। वहां पर जो ऑप्शन दिए गए होंगे उसमें भास के द्वारा रचित तीन रचनाएं दी गई होंगी और चौथी कौन सी होगी? वासवदत्ता। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन में वासवदत्ता लिखा गया है। नागानंदम श्रीहर्ष, गीत गोविंदम जयदेवः, पंचतंत्रम विष्णु शर्मा, हर्षचरित्रम बाणभट्टः। वैसे रचनाएं हम ऑलरेडी दो तीन वीडियो में बता चुके हैं, हम कम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप चाहे तो देख सकते हैं। नाटक की अर्थ प्रकृति पांच प्रकार की होती है, हम पांचों को बता चुके हैं, आप वो भी चाहे तो देख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं।
पुष्पेभ्यः स्पृहति इत्यत्र चतुर्थी विधायकं सूत्र स्पृहेरिप्सितः। समीचीना तालिकां चिनुत। सवर्णं तुल्यास्य प्रयत्नम्। उदातः उच्चै उच्चैरनुदात पदम सुप्तिडन्तं नदी यूर्त्याख्यो। कस्तावत् अर्धस्वर इति निर्दिश्यताम। य। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। यदि आपको कोई भी प्रश्न समझने में कोई तकलीफ हुई है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं, हम आपकी समस्या का समाधान करने का पूरा प्रयास करेंगे। और अब आपका जो प्रश्न है वो ये है, जिसका उत्तर आपको कहाँ देना है, कमेंट बॉक्स में देना है। आपको बताना है न्याय मते प्रमाणानि, न्याय के अनु, न्याय जो न्याय दर्शन है उनके अनुसार प्रमाण कितने होते हैं। शब्दों न प्रमाणम इति मतम, शब्द प्रमाण नहीं है, यह किसका मत है। इन दोनों प्रश्नों का जवाब आपको कहाँ देना है, कमेंट बॉक्स में देना है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।